आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं राना शाहिद। पुणे के भारतीय विज्ञान शिक्षा और अनुसंधान संस्थान के परिसर में चौवनवां पुलिस महानिदेशकों और महानिरीक्षकों का राष्ट्रीय सम्मेलन चल रहा है। इसमें सभी राज्यों के पुलिस महानिदेशक और महानिरीक्षक भाग ले रहे हैं। सम्मेलन का समापन आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संबोधन के साथ संपन्न होगा। हैदराबाद में एक महिला डॉक्टर के साथ दुष्कर्म और हत्या मामले के चार आरोपियों की मुठभेड़ में मौत की जांच राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के दल ने आज लगातार दूसरे दिन भी जारी रखी। आयोग ने कल घायल पुलिसकर्मियों के बयान दर्ज किए थे और चारों आरोपियों के शवों का निरीक्षण भी किया था। राज्य उच्च न्यायालय के आदेश के अनुसार मुठभेड़ में मारे गए चारों आरोपियों के शव महबूबनगर सरकारी अस्पताल में कड़ी सुरक्षा के बीच रखे गए हैं। इस सिलसिले में दायर एक याचिका पर उच्च न्यायालय में कल सुनवाई होगी। दिल्ली के रानी झांसी मार्ग स्थित अनाज मंडी में आज सुबह लगी भीषण आग में अब तक तिरतालीस लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि पंद्रह लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है। आग बुझाने में 25 दमकलों को लगाया गया था। आग पर काबू पा लिया गया है। घटना में घायल हुए लोगों को दिल्ली के विभिन्न अस्पतालों में भर्ती कराया गया है। वहीं पुलिस फैक्ट्री मालिक के भाई को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। इस बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने मृतकों के परिजनों को 10-10 लाख रुपए मुआवजा देने का ऐलान किया है। उन्होंने न्यायिक जांच के आदेश भी दिए हैं। राज्य सरकार ने आज इंदौर जोन के अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक वरुण कपूर का तबादला कर दिया। उन्हें एडीजीपी के रूप में पुलिस मुख्यालय में पदस्थ किया गया है। वहीं साइबर क्राइम के अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक मिलिंद कांस्कर को वर्तमान दायित्वों के साथ इंदौर जोन में एडीजीपी का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। आकाशवाणी भोपाल के प्रादेशिक समाचार एकांश की विशेष श्रृंखला अच्छी खबर के 22वें अंक में आज शाम आप सुनेंगे दमोह जिले में बेटी की तेरहवीं पर पिता द्वारा हेलमेट बांटकर जीवन रक्षा का संदेश देने वाली पहल पर विशेष रिपोर्ट। अच्छी खबर में आप हर रविवार रूबरू होते हैं प्रदेश के किसी भी इलाके की उस खबर से जो सकारात्मक है और समाज को दिशा देने में मददगार हो सकती है।
भोपाल के तात्या टोपे स्टेडियम में एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालयों की अखिल भारतीय खेलकूद प्रतियोगिता कल से शुरू हो रही है। तेरह दिसंबर तक चलने वाली इस प्रतियोगिता में 20 राज्यों के दो सौ चौरासी एकलव्य विद्यालयों के 4500 खिलाड़ी भाग ले रहे हैं। प्रतियोगिताएँ भोपाल के छह खेल मैदानों में आयोजित की जा रही हैं। भारत और वेस्टइंडीज के बीच तीन मैचों की ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट श्रृंखला का दूसरा मैच आज तिरुअनंतपुरम में खेला जाएगा। शाम सात बजे शुरू होने वाले मैच का आंखों देखा हाल हिंदी और अंग्रेजी में बारी बारी से आकाशवाणी के राजधानी, एफएम, रे, रेनबो और अतिरिक्त मीटरों पर सुना जा सकता है। पहले मैच में वेस्टइंडीज को छह विकेट से हराकर भारत श्रृंखला में एक शून्य की बढ़त बनाए हुए है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रदेश में समस्त जिला एवं तहसील मुख्यालयों पर 14 दिसंबर को नेशनल लोक अदालतों का आयोजन किया जाएगा। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने मुरैना में कहा है कि बिना मौसम हुई वर्षा के कारण प्याज का उत्पादन प्रभावित हुआ है। इसकी बढ़ती कीमतों पर नियंत्रण के लिए केंद्र सरकार एक लाख टन प्याज आयात कर रही है। गीता जयंती के अवसर पर आज राजधानी के आनंद धाम वृद्धाश्रम में बच्चों के लिए गीता श्लोक गायन प्रतियोगिता आयोजित की गई। रायसेन जिले में निरोगी काया अभियान के तहत 30 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के लोगों के लिए स्वास्थ्य परीक्षण शिविर आयोजित किया जा रहा है। आगरमालवा में मेरा बच्चा अभियान के अंतर्गत सुसनेर तहसील के पटवारी कुपोषित बच्चों को गोद लेंगे। जिले में अभी तक 1100 कुपोषित बच्चों को गोद लिया जा चुका है। ओरछा महोत्सव की तैयारियों के सिलसिले में आज जिला कलेक्टर ने ओरछा बस स्टैंड के पास बने रेंज कार्यालय, अड़वारा नाला रोड एवं सुलभ कॉम्प्लेक्स का औचक निरीक्षण किया। गुना जिले में रिक्त आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और सहायिका पद के लिए खंड स्तरीय वरीयता सूची प्रकाशित की गई है। संबंधित आवेदक को यदि इस संबंध में किसी प्रकार की आपत्ति है तो वह परियोजना कार्यालय गुना ग्रामीण में 16 दिसंबर तक आपत्ति प्रस्तुत कर सकते हैं। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए शाम सात बजकर दस मिनट पर। नमस्कार।